कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी और हमारी खास पेशकश नगर संग्राम में आप सभी का स्वागत है। तो यूपी में दो चरणों में निकाय चुनाव होने हैं, चार मई और ग्यारह मई, जिसके नतीजे तेरह मई को आएंगे। लेकिन जो सभी तमाम पार्टियां हैं वो अभी चुनावी जमीन को मजबूत करने में जुटी हुई हैं। हर एक जो पार्टी है उसका प्रत्याशी अपनी चुनावी जमीन को तराशने के लिए, अपनी चुनावी जमीन को मजबूत करने के लिए और जनता का समर्थन ज्यादा से ज्यादा हासिल करने के लिए लोगों के बीच पहुंच रहे हैं। तो इसी बीच हमारी टीम भी हर एक वार्ड का निरीक्षण कर रही है, हर एक वार्ड का पड़ताल कर रही है, जहां हमारी मुलाकात काल्विन निशातगंज वार्ड से भाजपा प्रत्याशी प्रमोद सिंह से हुई। वहीं जनता के मुद्दों का समाधान करने का उन्होंने दावा किया है और ये कहा है कि अगर जनता उन पर पूरा भरोसा जताती है तो वो जनता के हित में काम करेंगे और जनता के मुद्दों का समाधान करेंगे। तो वहीं प्रमोद सिंह ने समाजसेवी के रूप में पहचान बनाई है और कोरोना काल में भी ये जनता के बीच मौजूद रहे थे और जनता की समस्याओं को निस्तारित करने का भी इन्होंने लगातार प्रयास किया था। तो जनता के बीच इनका खासा जनाधार भी है। तो काल्विन निशातगंज वार्ड से भाजपा प्रत्याशी प्रमोद सिंह राजन हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। प्रमोद जी, प्राइम टीवी पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
जी प्रमोद जी, जिस तरीके से आप लोगों के बीच पहुंच रहे हैं, लोगों का समर्थन मांगने का प्रयास कर रहे हैं, क्या लगता है जनता का जनाधार आपको मिल पा रहा है?
बिल्कुल, जनता का बहुत प्यार मुझे लगातार पिछले पंद्रह सालों से मिला है और मुझे लगता है इस बार भी जनता का दुगना प्यार मुझे मिलने वाला है।
ठीक है प्रमोद जी, अभी आपने जिक्र किया कि जनता का जो जनाधार है वो आपको काफी हद तक मिल रहा है, लेकिन जो दो हज़ार तेईस का निकाय चुनाव है इसमें कौन-कौन से मुद्दे ऐसे हैं जो आप जनता के बीच लेकर पहुंच रहे हैं?
देखिए, शहर की सरकार है और शहर की सरकार में हमको सोचना है कि हम अपने शहर को कैसे साफ रखें और ये शहर तब साफ होगा जब हमारा मोहल्ला साफ होगा और मोहल्ला साफ होगा तो हमारा वार्ड साफ होगा, वार्ड साफ होगा तो शहर साफ होगा।
जी हम्म
तो हम लोगों का प्रयास है कि हम लोग जिस तरीके से लखनऊ नगर निगम एक सौ सैंतीस से एक सौ तेरहवें नंबर पर आया है, हम लोग प्रयास करेंगे कि हमारा लखनऊ नगर निगम और हमारा लखनऊ शहर चमकदार हो और यहाँ पर जो भी बाहर से आए वो कहे कि लखनऊ वाकई में साफ सुथरा है।
ठीक है राजेश जी, जैसा कि आपने जिक्र किया कि लखनऊ को सुंदर बनाना है, स्वच्छ बनाना है, इसके अलावा अपने क्षेत्र में ऐसे कौन-कौन से काम करना आपकी प्राथमिकता है?
देखिए, जनता हम लोगों से अपेक्षा करती है क्योंकि जनता टैक्स भरती है और जब जनता टैक्स भरती है तो उसका हक है उसको जितनी मूलभूत सुविधाएं हैं, जैसे सुंदर पेयजल की व्यवस्था होनी चाहिए, अच्छी सड़कें होनी चाहिए, मार्ग प्रकाश का सुंदर इंतजाम होना चाहिए, बरसात में जल निकासी की अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए।
जी।
इसके अलावा पार्कों में सुंदर टहलने के स्थान होने चाहिए, ओपन जिम की व्यवस्था होनी चाहिए। ऐसे सारे प्रयास हम लोगों ने किए हैं और बहुत हद तक हम लोगों ने प्रयास किया है कि पूरे क्षेत्र में कहीं इस प्रकार की दिक्कत ना हो।
ठीक है प्रमोद जी, लखनऊ वही स्थान है जहां पर आप पले हैं, जहां पर आप बड़े हुए हैं और जहां पर आपने तमाम अपना वक्त बिताया है। तो ऐसे में आपको क्या लगता है कि लखनऊ के विकास के लिए और ऐसे कौन-कौन से काम है जो किए जाना चाहिए?
देखिए, लखनऊ के विकास के लिए अगर मैं सच में कहूँ तो हमारे जो रक्षा मंत्री हैं आदरणीय राजनाथ सिंह, उन्होंने बहुत सारे ब्रिजेस का निर्माण किया और आपने देखा शहर में सबसे बड़ी समस्या जाम की समस्या है, ट्रैफिक की समस्या है।
जी। हम्म।
इन समस्याओं को दूर करने के लिए वो लगभग लगभग नौ से अधिक पुलों का वो उद्घाटन कर चुके हैं, लोकार्पण कर चुके हैं। इसके अलावा पाँच से सात अधिक पुल निर्माणाधीन हैं। तो लखनऊ में सबसे अधिक व्यवस्था है, जो व्यवस्था हमें करनी है वो हमें ट्रैफिक की व्यवस्था को देखना है कि ट्रैफिक व्यवस्था सुचारू रूप से चले।
ठीक है, अक्सर हमने देखा है कि जब बारिश का समय आता है तो सड़कों पर पानी बहुत ज़्यादा भर जाता है और अक्सर जो लोग हैं वो काफ़ी परेशान हो जाते हैं। तो ऐसे में अब से कुछ ही समय में बारिश का महीना आ जाएगा, उसका समाधान आप किस तरीके से निकालेंगे?
देखिए, बारिश एक बहुत चैलेंजिंग विषय है और बारिश में जनता की दिक्कतें हम लोगों को अपने ऊपर लेनी पड़ेंगी, अपनी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। नालों की सफाई व्यवस्थित होनी चाहिए और जिस तरीके से गोमती नगर में साइकिल ट्रैक के नाम पर बहुत सारे नालों को कवर कर दिया गया, तो आपने देखा, मैं बहुत सौभाग्यशाली हूँ कि इतनी बड़ी बारिश के बावजूद हमारे क्षेत्र में जल की जलभराव कहीं हुआ नहीं। लेकिन मैं गोमती नगर गया था तो वहाँ पर जलभराव हुआ क्योंकि साइकिल ट्रैक का निर्माण वहाँ गलत जगह पर हुआ, वहाँ पर सफाई की व्यवस्था सुचारू रूप से नहीं हो पा रही है, उसकी व्यवस्था हम लोगों को करनी पड़ेगी।
हम्म। ठीक है प्रमोद जी, आप कितने सालों से राजनीति में सक्रिय रहे हैं और किस तरीके से जो आपका राजनीति का सफर रहा है, इस पर भी एक बार हमारे दर्शकों को बताएं कि कैसा रहा आपका राजनीति का सफर और आपकी राजनीति के सफर की शुरुआत आखिर कैसे हुई?
देखिए, राजनीति में जाने का कुछ ऐसा विचार मेरा नहीं था। मैं इंजीनियरिंग करके लौटा और उसके बाद मैं पढ़ाई बैंकिंग सेक्टर में जाना चाहता था, परंतु कुछ समाज सेवा का भाव और अटल जी का सिद्धांत, अटल जी को देखकर वो हमारे आदर्श हैं और उन्होंने जिस तरीके से भाईचारे को कायम किया, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, और जिस तरीके से उन्होंने यहाँ एक सौहार्द का माहौल बनाया और जिस तरीके से उन्होंने व्यवस्थाएं दी, चाहे वो निर्माण हो चाहे वो इंफ्रा हो, हर चीज़ पे उन्होंने काम किया।
जी।
तो अटल जी को देखते हुए हम लोग राजनीति में आए और उन्हीं के मार्गदर्शन पर हम लोग राजनीति कर रहे हैं।
यानी कि आप लगातार ही भाजपा के एक सक्रिय सदस्य के रूप में कई सालों से काम कर रहे हैं।
जी जी जी
जी, अगर आपके राजनीतिक करियर पर मैं एक नजर डालूं तो आपने बोला कि आप अटल बिहारी वाजपेयी जी के सिद्धांतों से काफी ज्यादा प्रेरित हैं, तो क्या आप उन्हें ही अपना रोल मॉडल मानते हैं और आप अपनी राजनीति में आने का श्रेय फिर किसे देंगे?
देखिए, राजनीति में हमारे मित्रों का, हमारे सहयोगियों का बहुत सहयोग रहा, जिनकी वजह से मैं राजनीति में हूँ और लगातार सफलताएं मेरे कदम चूम रही हैं। इसके अलावा हम लोग राजनीति में प्रभावित हैं। अगर कोई प्रधानमंत्री अपने मंच से सफाई की बात करता है, कोई प्रधानमंत्री छोटी-छोटी बातों को टेकअप करता है, जैसे हमारे आदरणीय मोदी जी हैं, तो हम लोग सब उनसे प्रभावित हैं और उनके बताए हुए रास्ते पर हम लोग चल रहे हैं।
ठीक है, अभी प्रमोद जी जब आपने अपने बारे में बताया तो आपने कहा कि आपका राजनीति में आने का मन नहीं था, लेकिन अब आप राजनीति में आ चुके हैं तो कैसा लग रहा है आपको राजनीति का अपना ये पूरा सफर जब आप पीछे पलट के देखते हैं तो?
बहुत अच्छा है और मुझे लगता है समाज सेवा ही राजनीति है और समाज सेवा के लिए मैं राजनीति में आया और लोगों को काम करके, लोगों को जब हमारे काम करने से लोगों को खुशी होती है, उनको प्रसन्नता होती है, तो ऐसा एक सुखद अनुभूति होती है कि मेरे कारण कोई खुश है, उसके चेहरे पे मुस्कान है, तो ये हमारे लिए बहुत सौभाग्यशाली की बात होती है, बहुत सौभाग्य की बात होती है।
ठीक है प्रमोद जी, अभी आपने बताया कि आपने जब इंजीनियरिंग की, उसके बाद आपने समाज सेवी बतौर काम किया, फिर उसके बाद आप राजनीति में आए, तो जब आपने इंजीनियरिंग की और जब आप राजनीति में आए तो क्या परिवार वालों का साथ आपको पूरा मिला था? क्योंकि ये बिल्कुल एक ट्रैक चेंज हो जाता है।
जी जी, नहीं कहते थे निकम्मा निकल जाएगा, अगर आ, कोई नौकरी बैंक में बाबू हो जाएगा तो अच्छा रहेगा।
बिल्कुल।
तो हम लोगों ने अपने business को स्टार्ट किया, अपने काम को स्टार्ट किया। उसके साथ साथ हम लोग राजनीति में आ गए और समाज सेवा में मन आ गया। लोगों की समस्याएं सुनना, लोगों की बातें सुनना, लोगों के चेहरे पे मुस्कान देखना, यही हम लोगों का लक्ष्य रहा। अगर मेरे कारण किसी के चेहरे पे मुस्कान आती है, मैं किसी के काम आ सकता हूँ, तो यही समाज में सब पर अधिक निर्भर करता है।
ठीक है प्रमोद जी, जो युवा है वो देश की कहते हैं कि रीढ़ की हड्डी कहलाते हैं, यानी कि बैकबोन कहलाते हैं, तो ऐसे में अगर जनता आप पर भरोसा जताती है तो आप उन युवाओं के लिए क्या करेंगे?
युवाओं को आजकल जैसे थोड़ा सा मोबाइल को छोड़ना होगा और पुस्तक की ओर जाना पड़ेगा।
हम्म
मैं युवाओं से अपील करूंगा थोड़ा इंटरनेट और मोबाइल से दूरी बनाएं और अपनी शिक्षा को ग्रहण करें, जिससे कि वो देश के सर्वोच्च पद पर जा सकें, अच्छे अच्छे पदों पर जाएं और मोबाइल में जाकर मोबाइल गेमिंग और इनसे थोड़ा सा दूर रहें, यही मैं कहना चाहूँगा।
ठीक है प्रमोद जी, अभी तक हमने देखा कि जिस तरीके से जो सपा के प्रत्याशी हैं वो तमाम अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं कि नहीं इस बार तो सपा की ही जो साइकिल है वो रफ्तार से दौड़ेगी, तो क्या कहीं सपा चुनौती बन सकती है?
देखिए, ये स्थानीय चुनाव है और इसमें सपा और भाजपा से अधिक है कि आपने काम क्या किया है। जनता आपके चेहरे को देखती है, जनता आपके कार्य को देखती है और सपा की साइकिल कितना स्पीड पकड़ेगी ये तेरह तारीख के बाद रिजल्ट जरूर आएंगे। मुझे नहीं लगता है कि जहां जहां पर प्रत्याशियों ने अच्छे काम किए होंगे निश्चित तौर पर वहां परिणाम उनको अच्छे मिलेंगे, लेकिन मुझे लग रहा है भाजपा इस बार गेन करेगी और सत्तर के आसपास सीटें भाजपा निकाल कर लखनऊ नगर निगम पहुंचेगी।
ठीक है प्रमोद जी, आप बतौर समाज सेवी भी काम कर चुके हैं, तो समाज सेवा में रहते हुए आपने किस तरीके से काम किए हैं, हमारे दर्शकों को ये भी बताइए।
देखिए, समाज सेवा अपने आप में एक बहुत बड़ा काम है।
बिल्कुल।
अभी जब कोरोना काल आया तो वहाँ पर जब पूरे देश की लाइफलाइन रुक गई, हम लोगों ने देखा कि कैसे जो हमारे मजदूर हैं, गरीब हैं, निचले पायदान में आर्थिक रिक्शे वाले मजदूर, ठेलिया खोंचे वाले, वो कैसे अपना जीवन यापन करेंगे। उनको तो रोज़ कमाना रोज़ खाना है। तो हम लोगों ने पहले अपने मित्रों से आग्रह किया कि क्यों ना हम उन लोगों के खाने की व्यवस्था करें। तो जो घर पे खाना बनाते थे हम उन लोगों से कहते थे चार रोटी अधिक बनाइए। इस तरह से हम लोगों ने खाना बांटने का काम चालू किया। इसके अलावा हम लोगों ने लगातार पचपन दिन तक हमारी रसोई बनाई और खाना देने का काम, दवाई, सारे काम हम लोगों ने किए।
ठीक है प्रमोद जी, आप लगातार एक लंबे समय से भाजपा के सक्रिय कार्यकर्ता के रूप में काम किए हैं, लेकिन अक्सर हमने देखा है कि राजनीति एक ऐसी चीज है जहां पर जब लोगों को अपने मन मुताबिक पद नहीं मिलता या जब टिकट नहीं मिलती तो वो अक्सर बागी हो जाते हैं। तो आप इतने लंबे समय से सक्रिय रहे हैं भाजपा में।
देखिए, टिकट देना पार्टी का, संगठन का काम है और हमको संगठन के साथ रहना चाहिए और जो भी संगठन ने दिशा निर्देश दिया उसका पालन करना चाहिए। संगठन बहुत देख कर छानबीन करके टिकट देता है और कहीं ना कहीं कभी ना कभी त्रुटियां उसमें हो जाती हैं। समावेश उसी कारण से लोग बगावत करके चुनाव लड़के मैदान में आ जाते हैं और उनका भी भाव रहता है कि भाई हमने पार्टी की सेवा की है, तो उनका भी हक रहता है कि भाई किसी तरीके से हमको टिकट मिले और हम दोबारा जीत कर चुनाव में जाएं।
ठीक है प्रमोद जी, आप कितने बार निकाय चुनाव लड़ चुके हैं या और कौन-कौन से चुनाव हैं जो आप अभी तक लड़ चुके हैं?
मैं चार बार निकाय चुनाव लड़ चुका हूँ और चौथा चुनाव है मेरा, और इसके अलावा मैंने अभी कोई चुनाव नहीं लड़ा। विश्वविद्यालय की राजनीति में मैं अवश्य था, लेकिन मैंने वहाँ कोई चुनाव नहीं लड़ा।
तो क्या आप आगामी और अपनी जो जमीन है उसको मजबूत करने का प्रयास कर रहे हैं निकाय चुनाव के जरिए?
नहीं, बिल्कुल हम लोग जनता के साथ, जनता के सामने अपने काम को लेकर जाएंगे और जो हमने काम किए होंगे जनता जरूर अपना प्यार हमको, हम पर बरसाएगी और अधिक से अधिक मतों से हम लोगों को विजयी बनाएगी। और आगे की भी जो भूमिका है, अगर संगठन का निर्देश होगा तो हम आगे भी आ, सोचेंगे और आगे के चुनाव में भी जाना चाहेंगे।
ठीक है, अब प्राइम टीवी के माध्यम से आप क्या कुछ अपील करेंगे जनता से?
आ, प्राइम टीवी के माध्यम को मैं धन्यवाद करता हूं प्राइम टीवी को कि वो छोटे-छोटे मुद्दों को लेकर, शहर की सरकार को लेकर चिंतित है और शहर की सरकार के विषय में शहर की समस्याओं को उठा रही है। मैं प्राइम टीवी से अपील करता हूं कि शहर की जो भी समस्याएं हैं उनको आप ज्वलंत मुद्दे हैं उनको आप उठाएं और जिससे कि शहर साफ रहे। जब आप मीडिया के लोग कोई बात उठाते हैं तो इसका असर, असर नगर निगम से लेकर सरकार तक सभी जगह जाता है।
जी
तो जिस तरह प्राइम टाइम, टाइम काम कर रहा है, मैं उसको बहुत बधाई देता हूं।
हम्म
आप लोग ऐसे ही कंटिन्यू रहिए और मुझे लगता है कि प्राइम टाइम की ये मुहिम शहर को साफ रखने में बहुत मददगार साबित होगी।
बिल्कुल, प्राइम टीवी के माध्यम से तो ये आपने अपील कर ली, लेकिन आप जनता से क्या कुछ अपील करेंगे अब?
मैं जनता से अपील करूंगा कि चार मई को चुनाव है, जनता को सभी प्रत्याशियों का आकलन करना है और बिना भेदभाव किए हुए जनता को ये देखना है कि कौन सा प्रत्याशी बेहतर है, किसका क्या आपराधिक इतिहास है, कौन कितना शिक्षित है, कितना पढ़ा लिखा है, कौन किस अफसर से बात कर सकता है, कौन आपके कार्य को करा सकता है, कौन आपकी बात सदन में रख सकता है, कौन पुलिस थाने में आपके लिए लड़ सकता है, कौन आपको न्याय दिला सकता है, कौन आपकी बात ऊपर तक रख सकता है, प्रधानमंत्री तक जा सकता है।
हम्म। हम्म।
तो इस, इन सब मुद्दों पर लेकर आ, मैं अपील करूंगा कि प्राइम टाइम इस चीज़ को उठाए और जनता भी इस चीज़ को देखे, समझे और उसके बाद मतदान करे।
बिल्कुल, धन्यवाद प्रमोद सिंह राजन जी हमारे साथ जुड़ते हुए अपने मुद्दों को हमारे जनता तक पहुंचाने के लिए, क्योंकि आपका एक लंबा राजनीतिक सफर रहा है, आपने एक लंबी पारी तय की है, तो धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो अभी आपने देखा कि नगर संग्राम में प्रमोद सिंह राजन हमारे साथ लाइव जुड़े हुए थे और भाजपा ने बतौर पार्षद प्रत्याशी इनको चुनावी मैदान में उतारा है और ये लगातार कह रहे हैं कि अगर जनता का इनको पूर्ण समर्थन मिलता है या जनता अगर इनको पूरा जनाधार देती है तो ये विकास के वो सभी काम कराएंगे जिस, जिससे जनता का विकास हो सके। वार्ड में बेहद दिलचस्प मुकाबला देखने को मिल रहा है, जहां एक तरफ प्रमोद सिंह को।